हेलो दोस्तों, आज हम Unboxing और Review करने वाले हैं Samsung के Galaxy M35 Smartphone का। इस Phone को मैंने Amazon Prime Day पर लॉन्च होते ही खरीद लिया था और इसलिए मुझे इस पर काफी अच्छी डील भी मिल गई थी। अगर आप इस Phone में इंटरेस्टेड है तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस Phone के हाईलाइटेड फीचर्स की अगर हम बात करें तो गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस का होना, 6.6 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले, 6000 mAh की बैटरी और 4 साल तक के Android अपडेट्स इस Phone के कुछ नोटिसेबल फीचर्स हैं। इस Phone के बाकी फीचर्स के बारे में हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे ही, लेकिन उससे पहले Unboxing करके देख लेते हैं कि इस Phone का बॉक्स कैसा है और इसके साथ हमें क्या मिलता है। ये रहा Samsung Galaxy M35 Smartphone का बॉक्स। सामने आपको Phone की तस्वीर के साथ Samsung की ब्रांडिंग और Galaxy M35 5G लिखा हुआ मिलेगा। लेफ्ट साइड में फिर से Galaxy M35 5G लिखा है और राइट साइड और टॉप प्लेन है। बॉटम में आपको इसके मॉडल, कलर, स्टोरेज कैपेसिटी और बाकी जानकारी मिल जाती है और पीछे की तरफ आपको इसके बॉक्स कंटेंट्स, स्पेसिफिकेशंस और मैन्युफैक्चरिंग की जानकारी दी गई है। बॉक्स को खोलने के लिए आपको बस इसके पीछे दिए इन दो टैब्स को पुल करना है और आप इसकी लिड को आराम से उठा सकते हैं। बॉक्स खोलते ही एक पतले से ट्रे में आपको Phone रखा हुआ मिलेगा और बॉक्स की लिड में एक पैकेट मिलेगा। इस पैकेट में आपको एक SIM ejector pin, quick start guide और व्हाइट कलर की USB type C to type C charging cable मिल जाती है। प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो इस Phone की सेलिंग प्राइस है उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, जिस पर लॉन्च ऑफर में एक हजार रुपए का कूपन डिस्काउंट और दो हजार का कार्ड डिस्काउंट मिल रहा था। इसके अलावा मैंने S M thirty five launch coupon code इस्तेमाल किया, जिससे मुझे चार सौ रुपए का और कूपन डिस्काउंट मिल गया। तो मेरे लिए टोटल कूपन डिस्काउंट हो गया चौदह सौ रुपए। इसी के साथ मैंने अपना पुराना Asus का Zenfone Max Pro M2 भी इसके साथ एक्सचेंज किया, जिसकी मुझे बाईस सौ तीस रुपए एक्सचेंज वैल्यू मिली। इन सभी डिडक्शंस के बाद मुझे इस Phone के लिए चौदह हजार तीन सौ उनहत्तर रुपए देने पड़े। और बात यही खत्म नहीं हुई, क्योंकि मैंने Amazon पे ICICI का क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल किया तो उस पर मुझे पांच परसेंट के हिसाब से सात सौ अठारह रुपए का कैशबैक भी मिला। और फाइनली ये Samsung का Galaxy M35 मुझे तेरह हजार छह सौ इक्यावन रुपए में मिला। डिजाइन और फिजिकल ओवरव्यू की अगर हम बात करें तो सामने की तरफ आपको 6.6 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाता है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। इतना ही नहीं, आपको इस डिस्प्ले पर Corning Gorilla Glass Victus plus का प्रोटेक्शन भी मिलता है। तो ये डिस्प्ले काफी ड्यूरेबल है और आप इसे आराम से बिना किसी स्क्रीन गार्ड के इस्तेमाल कर सकते हैं। डिस्प्ले के टॉप में आपको सर्कुलर होल पंच में एक 13 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिल जाता है। इसी के ऊपर आपको बेजल में एक ईयरपीस स्पीकर मिलता है जो ड्यूअल फंक्शन को सपोर्ट करता है और यही स्टीरियो स्पीकर का भी काम करता है। राइट साइड में आपको इसका पावर बटन और वॉल्यूम बटन मिल जाते हैं। पावर बटन में ही आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। इस फिंगरप्रिंट सेंसर की एक्यूरेसी और स्पीड काफी अच्छी है और इस पर उंगली रखते ही Phone अनलॉक हो जाता है और आपको पावर बटन दबाने तक की जरूरत नहीं पड़ती। लेफ्ट साइड में आपको इसका सिम ट्रे मिल जाता है। ये एक हाइब्रिड सिम ट्रे है, तो आप इसमें एक समय पर दो सिम कार्ड या फिर एक सिम कार्ड और एक माइक्रो एसडी कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। इस Phone की स्टोरेज को आप वन टीबी तक एक्सपांड कर सकते हैं। अगर आप कंफ्यूज्ड है कि कौन सा माइक्रो एसडी कार्ड अच्छा रहेगा तो एक अच्छे माइक्रो एसडी कार्ड की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Phone के बॉटम में आपको इसका main microphone, USB type C का पोर्ट और स्पीकर भी मिल जाता है और टॉप में एक सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन दिया हुआ है।
बैक में आपको इसके तीन कैमराज और एलईडी फ्लैश दिखेगा और यही नीचे की तरफ Samsung की ब्रांडिंग है। इस Phone की बैक सॉफ्ट फिनिश वाले प्लास्टिक से बनी है और इस पर आपको लाइंस का पैटर्न भी दिखाई देगा। साइड्स इस Phone की फ्लैट है, लेकिन डिजाइन में हल्का सा कर्व है, जिसकी वजह से इस Phone को इस्तेमाल करना काफी कंफर्टेबल है। मैंने इस Phone को डे ब्रेक ब्लू कलर में लिया है। इसके अलावा ये Phone थंडर ग्रे और मून लाइट ब्लू जैसे दो और कलर्स में भी आता है। 6000 एमएएच की बड़ी सी बैटरी होने की वजह से इस Phone का वजन बाकी Phone से थोड़ा ज्यादा जरूर है, लेकिन ये फर्क सिर्फ 15 से 20 ग्राम का है और इस वजह से ये Phone मेटल से बने प्रीमियम Phones की तरह फील होता है। ओवरऑल इस Phone की डिजाइन और इन हैंड फील काफी प्रीमियम है और कहीं से भी ये Phone बजट सेगमेंट का Phone नहीं लगता। स्पेसिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो इस Phone में आपको Samsung का एक्सिनोस 1380 प्रोसेसर मिल जाता है और जो मॉडल मैंने खरीदा है उसमें छह जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज है। आप चाहे तो आठ जीबी रैम वाला मॉडल भी ले सकते हैं। इस Phone का परफॉर्मेंस इस प्राइस पॉइंट पर मिलने वाले बाकी Phone से कंपेरेबल है। इस प्राइस पर मिलने वाले सभी Phones का गीक बेंच स्कोर 1000 पॉइंट्स के करीब ही रहता है, लेकिन सरप्राइजिंग बात यह लगी कि इसका जीपीयू स्कोर उम्मीद से ज्यादा निकल कर आया और शायद इसीलिए इसका गेमिंग परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा। इस Phone में आप बीजीएमआई को एचडीआर ग्राफिक्स और अल्ट्रा फ्रेम रेट सेटिंग पर आराम से खेल सकते हैं और गेम बूस्टर की मदद से बैकग्राउंड एप्स लिमिट करने का ऑप्शन तो मिलता ही है, साथ ही साथ आप इसके डिस्प्ले के रेजोल्यूशन को भी कंट्रोल कर सकते हैं। इस Phone का परफॉर्मेंस मुझे काफी अच्छा लगा और इसके यूआई को नेविगेट करना और इसमें गेम्स खेलने का मेरा एक्सपीरियंस काफी स्मूथ रहा। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो इस Phone का डिस्प्ले इस प्राइस पॉइंट पर मिलने वाले बाकी Phone से काफी आगे है। इस Phone में 6.6 इंच का full HD plus super AMOLED display दिया गया है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। इस डिस्प्ले का कलर कॉन्ट्रास्ट काफी जबरदस्त है और इस वजह से मूवीज और वीडियोस देखते समय डिटेल्स काफी उभर कर आती है। इसके अलावा ये डिस्प्ले काफी ब्राइट भी है और इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस 1000 निट्स तक जाती है। इस Phone का डिस्प्ले मुझे इतना अच्छा लगा कि मेरे लिए इस Phone के पैसे अकेले डिस्प्ले से ही वसूल हो गए। अच्छी पिक्चर क्वालिटी के अलावा इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस का प्रोटेक्शन भी मिल जाता है और इस वजह से आपको कभी इस Phone पर स्क्रीन गार्ड लगाने पर पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे। फीचर्स की अगर हम बात करें तो Samsung के वन you आई 6.1 पर चलने वाला ये Phone हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर फीचर्स से लोडेड है। एक्सपांडेबल स्टोरेज, प्रीमियम डिजाइन और गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन के अलावा आपको इस Phone में एनएफसी चिप मिलती है, जिसकी मदद से आप Samsung पेमेंट ऐप पर अपने कार्ड्स को सेव करके इस Phone से कॉन्टैक्टलेस पेमेंट भी कर सकते हैं। इस Phone को आप अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लिंक करके Phone और पीसी के बीच डेटा आराम से ट्रांसफर भी कर सकते हैं। एमोलेड स्क्रीन होने की वजह से इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिलता है और यहाँ आपको डेट, टाइम, नोटिफिकेशन और बैटरी स्टेटस जैसी जानकारी मिल जाती है। Samsung के वन you आई 6.1 में कस्टमाइजेशन के भी काफी ऑप्शंस हैं और सेटिंग्स ऐप में ही आपको काफी सारी थीम्स अपने Phone के लिए मिल जाएगी। Split screen multi window functionality भी इस Phone में मिल जाती है। ये Phone Android 14 पर चल रहा है और 4 साल के Android अपडेट्स और 5 साल तक के सिक्योरिटी अपडेट्स का वादा कंपनी ने किया है। इस Phone के बैक में आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है और 8 और 2 मेगापिक्सल के दो और कैमराज मिलते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होने की वजह से फोटोज में डिटेल्स काफी अच्छी है और इससे लिए गए फोटोज के कलर्स भी नेचुरल के काफी करीब नजर आते हैं। इस Phone का ऑटो फोकस भी काफी अच्छे से काम करता है और नॉर्मल फोटोज में भी आपको नेचुरल डेप्थ इफेक्ट देखने को मिलता है। खराब लाइटिंग कंडीशन में इस Phone से लिए गए फोटोज थोड़े ग्रेनी जरूर नजर आते हैं, लेकिन अच्छी लाइटिंग कंडीशन में ये Phone आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। फ्रंट फेसिंग कैमरा का परफॉर्मेंस भी इस प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे अच्छा लगा और ये कैमरा भी अच्छी और डिटेल्ड फोटोज निकाल कर दे सकता है। इस Phone में आपको 6000 mAh की बैटरी मिलती है, जिसमें 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। मेरे Samsung के 25 वॉट वाले चार्जर से इस Phone को फुल्ली चार्ज होने में लगभग एक घंटे और 50 मिनट का समय लगा और एक बार फुल्ली चार्ज होने के बाद ये Phone 9 से 10 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम आराम से दे सकता है। तो दो दिन की बैटरी लाइफ वाला Samsung का क्लेम सच्चाई से ज्यादा दूर नहीं है। रिवर्स चार्जिंग के बारे में Samsung की वेबसाइट पर कोई जानकारी नहीं है, लेकिन जब मैंने इस Phone से अपने हेडफोन्स को चार्ज करने की कोशिश की तो रिवर्स चार्जिंग फंक्शनलिटी काम कर रही थी, तो ये भी एक प्लस पॉइंट बन जाता है। इस Phone को इस्तेमाल करने के बाद मैं बस यही कहूंगा कि ये एक सोफिस्टिकेटेड डिजाइन वाला प्रीमियम फीलिंग Phone है और इसे इस्तेमाल करने में मुझे काफी मजा आया। ये Phone ओवरऑल एक कंप्लीट पैकेज है और इसका डिस्प्ले और बैटरी लाइफ तो कमाल है। अगर आप एक लॉन्ग लास्टिंग Phone लेना चाहते हैं जो अगले चार से पांच साल तक आपका साथ निभाए तो आप इस Phone को कंसिडर कर सकते हैं। तो ये थी Unboxing और एक Review Samsung के Galaxy M35 Smartphone का। इस Phone की अमेज़न लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर इसे चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर कर देना। ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।